हालो फ्रेंड जैमात अदी फ्रेंड आज देखें बहुत ही सुन्दर बहुत ही प्यारा सा बेबी बूट लेके आई मैं यह देखें इसका बैक साइड है और फ्रेंट है बहुत ही जल्दी बन जाता है सिर्फ जिसको सीधा उल्टा बनाना आता है वो भी इसको बड़े आराम से बना सकता है बहुत ही सुन्दर बहुत ही कमपेटेवल होता है तो इसको हम तीन फंदों से स्टार्ट करेंगे और सिक्स मंथ से लेके एक डेड़ साल के बच्चे को आराम से आ जाएगा है यूंकि स्टैचेवल होता है देखें और जो अगर उपर से लूज है तो यहां पर मैंने डोरी भी बना के लगाई है तो आप ऐसे बनाईए और अपने बेबी को बनाईए फ्रेंड हम सॉक्स बना रहे हैं बेबी के लिए तीन फंदों से हम स्टार्ट करेंगे इसको देखें ऐसे हम तीन फंदे बना लेंगे दो और ये तीन और ये दस नमबर की स्लाई है और ये बर्दमान की उन है गोले वाली अपने आप गोले बनाए है लच्छी वाली है तो अब देखिए पहले हमें तीन फंदे तो ऐसे ही बना लेंगे ये जो हम फंदे डालने के बाद पहली स्लाई बनाएंगे ऐसे दो और एक तीन अब देखिए अब हम फंदे बढ़ाना स्टार्ट करेंगे तो ऐसे ऐसे धागा लपेटेंगे और एक फंदा यह बना लेंगे अब दोनों साइड से हम ऐसे ही फंदे लपेटते जाएंगे इस साइड भी यह बनाया बनाना नहीं है पहले ऐसे जाई फंदा करेंट देखिए तो हमारे एक एक स conveniently हसे बढ़ता जाएगा तो हमारे पास पांच फंदे हो गए है अब फिर एक फंदा इस साइड बढ़ाएंगे पहले ऐसे स्लाइफ खाएंगे और इसके उपर से ऐसे गुमागते वो लाएंगे और यह बना देंगे इस तरीके से हम 17 फंदे यहां पर बढ़ा देंगे 17 फंदो तक बहुत ही जल्दी बन जाती है 15-20 मिनिट में यह और बिगनर के लिए कम से कम 20-25 मिनिट लगेंगे जादा नहीं लगेंगे इस वाली सोक्स को बनाने के लिए और जो एक्सपर्ट है तो बहुत जल्दी बना लेगा बस ऐसे हमने एक एक फंदा ऐसे बढ़ाते जाना है तो मैं यह ऐसे ही बना लेती हूँ 17 फंदो तक किसे ऐसे धागा गुमाया अब यह देखिए फ्रेंड 19 फंदो तक बढ़ाया है मैंने क्यूंकि यह उन थोड़ी पतली है तो आपके पास थोड़ी मोटी उन है तो आपे 17 फंदो तक की बढ़ाई है अब यहां से हम इनी फंदो को 17 को ही उपर तक बनाएंगे जब तक पंजे का सोल न बन जाए इस वाले सूज का तो अब हमने यह धारिया इनी 19 फंदो की ही बनानी है दोनों साइड से उल्टी उल्टी तो यह दोनों साइड से उल्टा उल्टा बनाते हूँ यह मैं इसकी लेंथ कंपलेट कर लेते हूँ फिर आगे जाके फिर हम इस फंदेया जैसे हमने बढ़ाए वैसे हम कम भी करेंग और अगली स्लाई भी पूरी इस तरीके से हमें बना लेंगे फिर मैं आपको आगे धरियां कौंट करके बताऊंगी कि कितनी धरियां बनाई है मैंने अब देखिए फ्रेंड यहां तक मैंने बना लिया तो यह जो मैं बूट बना रही हूं यह है एक साल से लेके डेट दो साल के बच्चे को आराम से आजाएगा सिक्स मन्स से आप इसको बनाना स्टार्ट कर सकते हैं तो पहले यह नौ धरियां तो हमारी यह हमने फंदे बढ़ तक अब यहां से हम काउंट करेंगे देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरह चौदा पंदरह सोला सतरह अठारह उनिस वीस एकिस वाइस तेरिस चौविस पच्चिस दानिया बना ली और नीचे की नौ धरियां अब जैसे जैसे हमने फं फंदे कम करेंगे तो 9 और 25 अब हम उल्टी स्लाइब है यह हमारी सीधी साइड है और यह उल्टी है पहले हम उल्टी साइड जैसे हमने एक एक कोने से देखिए फंदे बढ़ाए थे अब ऐसे हम कम करेंगे और तीन फंदे तक हम ऐसे कम करते जाएंगे दिक दो का एक कर द दोनों साइड से इस वहने बूट में हम फंदे कम करना सिखेंगे अजिक वूरी षिक बना दे ओल्टी अब हम सीधी शाय पे आगे दागा आगे करेंगे फिर दो का एक कर दिया फिर फुरी शाइए हम उल्टी बना देंगे बहुत झीजी बूट है बहुत ही सोन्दर लगता है जब हम अपना कपना आएंगे अपने आपはは जल दीवाख जाता है a आप है अब हम पूर्टी शिछ लाइपे पर पहला पंद तो स्लीपी करेंगे अगला दो का एक जब तक हमारे पास तीन फंदे नहीं बच जाते हम ऐसे ही दोनों साइड से एक एक फंदा कम करते जाएंगे तो मैं यह सभी फंदे कम कर लेते हूं फिर लास्ट मैं दिखाते हूं कैसे हम फंदे बंद करेंगे और फिर इसको सीलेंगे एक बार फिर देख लिजी पहला फंदा स्लिप करा पिर दो का एक करा और पूरी स्लाइ हम उल्टी बना देंगे तो मैं बना लेती हूं फिर दिखाते हूं अब यह देखे फ्रेंट तीन फंदे बचे तो आप देखे इन फंदों को मैं ऐसे बंद कर देंगे और यह सिलने के लिए थोड़ा सा धागा छोड़ेंगे बाकी को काट देंगे तो अब एक बार इसके अंदर से ऐसे निकान लेंगे और इसको टाइट बंद कर देंगे देखें इस तरीके से बनके आए गाए मैं आपको सिलना बताती हूं अब अब देखिए सुई में धागा डालीजिए और इसको ऐसे पकड़ेंगे सीधी साइड मंदर की साइड करेंगे उल्टी बाहर की साइड और एक साइड आपे पूरी सिल लिजिए चाहे आप ए वाली साइड सिल लिजिए चाहे ए वाली ऐसा इसमें कुछ नहीं है सीधा उल्टा बस इनको हमने बरावर सिलते जाना है यहां पर अच्छे से नोट लगा देंगे दो तिन और ऐसे दोनों साइड से हम यह देखिए जो लूप दिखरी है बस इनी लूप को हम ऐसे जोड़ते जाएंगे आपस में झाल को हम जोड़然 है झाल झाल अब इसको यहां पर हम पक्का कर देंगे बैक साइड हमारी कंप्लेट होगी तो यह से दो बाद धावा गुमाया और खीज लिया तो यह पक्का होगे अब यहां से हम काट देंगे इसको और यहां पर एक नोट लगा दीजिए अब हमने उपर वाली साइड से नहीं है अब यहां से यहां तक कम अच्छे से सिलगें अब यहां से यहां तक हम इसको अच्छे से सिल देंगे मैं है कि अब यहां पर हम इसको पका कर देंगे थोड़ा सा नीचे ले आएंगे और इसको पका कर देंगे और यह जो एक्स्ट्रा धागे हैं इनको हम काट देंगे तो अब यहां पर और यह काट देंगे यहां से अब मैं आपको यह सीधा करके दिखाती हूँ फिर हम इसमें डोरी भी डालेंगे इनकी बच्चे का पॉंच होटा होता है तो यह निकल जाते हैं इस तरीके से हमारा है बहुत ही प्यारा सा देखिए बोट कंप्लेट होता है तो अब यहां पर हम डोरी बनाएंगे तो देखिए ऐसे पकड़ेंगे जितनी लंबी डोरी आपको चाहिए एक साइड आप डब अब इस साइड से हम इसको ऐसे बल देते जाएंगे इस तरीके से बनके आएगा है फिर इसको हम ऐसे फोल्ड कर देंगे इस तरीके से तो यह हमारी डोरी बन जाती है अब देखे फ्रेंड मैंने डोरी बना ली तो इस तरीके से पकड़िए आप इसको और यहां से देखिए यह जो दिख रहा है यह देखिए ऐसे इस वाली चेन में हम ऐसे पूरी में डोरी बान देंगे इस साइर से लेना था में एसे यहां से और देखिए यह जो कुली साइड है यहां से हम ऐसे पकड़ेंगे इसको और खीच लेंगे अब फिर यहां से अब आप जितना टाइट एलोज इसको करना चाहते हैं इतना आप इसको कर लीजे पहले यहां पे एक नोट लगा दीजे नहीं तो यह खुल जाएगा अब आप यहां पे पॉम पॉम भी लगाना चाहते हैं तो आप वह भी लगा सकते हैं मैंने सिर्फ यहां पे गांट लगा दी अरे देखिए ऐसे हमें यहां पर बान देंगे इस तरीके से हमारा बहुत ही प्यारा साइब बोट बनके कंप्लेट होता है तो आप भी बनाईए और अपने बेबी को बनाईए ऐसे बनाके और जल्दी बहुत ही जल्दी बन जाता है यह तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना करना मेरी चैनल को थेंक यू